गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। देखो, आज हम हड़प्पा सभ्यता का एक महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। क्रम आप अपने नंबर के हिसाब से लिखते जाना और हेडिंग वाइज लिखते जाना। इसमें क्रम आगे पीछे हो सकते हैं, तुम अपने हिसाब से करोगे। प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का धार्मिक की धार्मिक स्थिति और लोगों की धार्मिक जीवन का वर्णन कीजिए। कुल मिला के देखो, साक्ष्यों के अभाव में, क्योंकि उनकी लिपि अभी तक पढ़ी नहीं गई है, ये कहना बिल्कुल एक्यूरेटली संभव नहीं है कि किसे मानते होंगे, केवल एक अनुमान लगाया गया है और वो क्या है वो ये लिखना है। निश्चित रूप से यह कहना कठिन है कि हड़प्पा के लोगों का धर्म क्या था, परंतु उत्खनन से प्राप्त मोहर छोटी छोटी मूर्तियों जिनकी सहायता से धार्मिक जीवन के बारे में अनुमान लगाए गए हैं, इनकी आर्थिक स्थिति की व्याख्या निम्न प्रकार है। देखो सबसे पहले क्या है, मातृशक्ति की पूजा। सिंधु घाटी के लोग मातृ देवी की पूजा करते थे। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो आदि स्थानों से मिट्टी की नारी की मूर्तियाँ मिली हैं। ये देवीय शक्ति का प्रतीक है। देखो जितनी भी मूर्तियाँ यहाँ से अधिकतर मिली हैं उसमें ज़्यादातर मूर्तियाँ नारी से संबंधित हैं। ऐसा माना जाता है कि देवीय शक्ति को ज़्यादा मानते थे। इन, इस सभ्यता के लोगों की मान्यता के अनुसार मातृशक्ति सभी की उत्पत्ति का स्रोत थी। एक मोहर से पीपल के वृक्ष की दो शाखाओं के बीच एक स्त्री खड़ी है, पास में एक व्यक्ति बकरी के साथ खड़ा है। जॉन मार्शल ने इसे महादेवी का नाम दिया है। देखो पहला क्या हो गया, मातृशक्ति की पूजा। सर जॉन मार्शल ने इस इसे क्या कहा है, महादेवी कहा है। दूसरा शिव की पूजा। सिंधु घाटी के लोग एक देवता की पूजा करते थे जिसे आद्य शिव की संज्ञा दी गई है। एक अन्य वीडियो डालूँगा मैं, उसमें उसकी फोटोज दिखाई जाएँगी और सब चीज़ दिखाई जाएँगी, उसे देख लेना। एक मोहर पर तीन सिर वाले और तीन सींग वाले एक योगी की आकृति बनी मिली है या बनी है, जिसे धर्म के देवताओं का प्रारंभिक रूप या आदिशिव माना गया है। देखो पहली पूजा करते थे मातृशक्ति की, दूसरी आदिशिव की, तो दो चीजें आ गई। तीसरा है शिवलिंग की पूजा। हड़प्पा व मोहनजोदड़ो से पत्थर व सीप आदि आदि से बने छोटे बड़े आकार के अनेक शिवलिंग प्राप्त हुए हैं। कुछ पुरातत्वविदों का मानना है कि हड़प्पा में शिवलिंग की पूजा होती थी, जबकि कुछ इसे नकार देते हैं या नहीं मानते। तो तीन चीजें आ गई। फोर्थ है पशु पूजा। देखो सिंधु घाटी के लोग बैल, शेर, बकरी, मगरमच्छ, सांप आदि की पूजा करते थे। इनके चित्र हड़प्पा से प्राप्त मोहरों से प्राप्त हुए हैं, यानी हड़प्पा से जो मोहरें प्राप्त हुई है उन पर इनके चित्र मिले हैं। कुछ ऐसे काल्पनिक देवताओं की मूर्तियां भी मिले हैं जिनका ऊपरी भाग मनुष्य जैसा व पूंछ व खुर बैल जैसे दिखाई देते हैं। देखो, कुछ काल्पनिक देवी देवताओं की प्रतिमाएँ भी उन्हें माना गया है। तो पशु पूजा हो गया अगला पॉइंट। उससे अगला पॉइंट है वृक्ष उपासना। ये पहले से ही चली आ रही है प्राचीन काल से। सिंधु घाटी के लोग वृक्ष की पूजा करते थे। मोहर पर पीपल वृक्ष के चित्र मिले हैं जो जो इनके लिए पवित्र था। इसके अलावा तुलसी, नीम आदि वृक्षों को भी ये पवित्र मानते थे। देखो, ये सारी चीजें पता लग जाएगी तो वृक्ष की उपासना भी करते थे। अगला है प्रकृति पूजा। कुछ मोहरों से स्वास्तिक, देखो स्वास्तिक तो लिपि में भी मिला है। कुछ मोहरों से स्वास्तिक व चक्र की आकृतियां मिली हैं, जिसे सूर्य देवता की उपासना का अनुमान लगाया गया है। यह अनुमान लगाया गया है कि जो चक्र है वो सूर्य देवता देवता की उपासना का प्रतीक है। कालीबंगा, लोथल आदि से अग्निवेदिकाएं व राख के अवशेष मिले हैं। देखो कालीबंगा से तो एक हवन कुंड भी मिला है, उसके भी साक्ष्य मिले हैं। यज्ञ अनुष्ठान के साक्ष्य भी मिलते हैं। अगला बिंदु है जादुई शक्ति, नंबर सात। हड़प्पावासी जादू जादुई शक्तियों में भी या भूत प्रेत आदि में भी विश्वास करते थे। यहाँ के उत्खनन से बहुत सारे ताबीज मिले हैं। भूत प्रेत के प्रकोप से बचने के लिए इन्हें पहना जाता था। कुछ तांत्रिक भी होते थे जो जादुई इलाज और दूसरी दुनिया से संपर्क होने का दावा करते थे। देखो, इससे ताबीजों से ये अनुमान लगाया गया है कि ये भूत प्रेत में विश्वास करते थे। इसके अलावा कुछ जब शवदाह जहाँ इनका शमशान घाट होता था, वहाँ सबके साथ भी कुछ वस्तुएँ रख दी गई थी। इससे भी अनुमान लगाया जाता है कि ये दूसरे लोक में, परलोक में विश्वास करते थे। लास्ट में लिख देंगे, उपरोक्त सभी बिंदुओं से हड़प्पा सभ्यता की धार्मिक स्थिति स्पष्ट है। फिलहाल आज के लिए धन्यवाद। अगला पार्ट फिर बाद में आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, ताकि कोई प्रश्न हो तो उसे भी डाल दें। धन्यवाद।